ये हमारा Laldramn है और यहाँ पे हमारे साथ सनी ठाकुर जी हैं। और यहाँ पे पीछे आप देख पा रहे हैं जो पीछे पिच है, पिच का नज़ारा ये है, ग्राउंड जो हमारा स्टेडियम।
ज़बरदस्त मुजाहिदा है यहाँ।
अभी हमारे पीछे ये हमारे टूर टूरिज़्म की एक बिल्डिंग है जो आ, मुझे लगता है अनकम्प्लीट है और मतलब इसका कोई यूज़ नहीं है, यूज़लेस है, इसका कोई यूज़ नहीं होता यहाँ पे अभी। ना ही यहाँ पे इसका कोई कोई पेंटिंग है, ना डेंटिंग पेंटिंग, ना कोई व्यवस्था है इसकी। देख पा रहे हैं ये हमारा Laldramn, इसमें अभी यूथ फेस्टिवल भी होने वाला है। और ये हमारा पीछे ग्राउंड है और ग्राउंड के आपने देखा ही होगा कि काफ़ी वीडियो में हम दिखा चुके हैं कि यहाँ पे बहुत अच्छा टूर्नामेंट, अच्छा क्रिकेट मैच भी होता है। और इसके साथ साथ आप देख पा रहे हैं ये ये है बीच में फॉरेस्ट का हट, काफ़ी अच्छा हट है। ये हट जो है यहाँ की शान है। यहाँ का फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का भी मैं बहुत धन्यवाद करूँगा कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने Laldramn जैसी जगह पे आलीशान बंगला बनाया है। अगर आप लोग भी वहाँ पे रुकना चाहते हैं तो वहाँ पे कुछ मिनिमम जो चार्जेस हैं वो पे करने पड़ते हैं और आप रुक भी सकते हैं। काफ़ी अच्छी सुविधा मुझे लगता है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ओर से यहाँ पे रखी गई है और काफ़ी अच्छा काम है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का, मैं उनका बहुत धन्यवाद करता हूँ। उसके साथ साथ यहाँ की जो ग्रीनरी है इसको आप देख सकते हैं कैसी ग्रीनरी है, कैसा कैसा यहाँ का नज़ारा है, यहाँ पे काफ़ी अच्छा है। और अगर आप इस जो ये ग्राउंड है, अगर इस ग्राउंड को ही घूमना चाहें, अगर इसका पूरा एक चक्कर ही लगा पाएँ तो मुश्किल से मुझे लगता है दिन में आप इस इसका एक ही चक्कर कवर कर सकते हैं। यहाँ पे व्यक्ति थक जाता है। और आप देख रहे हैं बादल क्या है, Laldramn क्या जो छतरी है ऊपर से बादलों की, क्या ग्रीनरी है और क्या हरियाली है।
बादल फ़िलहाल ज़्यादा हुआ।
और अभी यहाँ पे लोग भी जाते हैं, हरियाली देखो नीचे कैसे। सनी भाई साहब क्या, सनी भाई साहब क्या कहना चाहते हैं आप Laldramn के बारे में,
इधर सर पे हरियाली नहीं है, नीचे है। सर सबसे पहले आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Laldramn के बारे में?
देखिए Laldramn अपने में भी एक बहुत बड़ी बात है। हम गर्व से बोलते हैं कि नहीं जी Laldramn आइए। पहले तो काफ़ी मुझे आने में वक्त लगा यहाँ पर। पहले पहले मुझे लोग ही बोलते थे Laldramn जी कैसा है कैसा है। तो आज जब मैं यहाँ पे आया तो मुझे ऐसा लगा कि ये छोटा मिनी कश्मीर है।
देखिए बहुत बड़ी बात कह दी इन्होंने। और इसको अभी सिर्फ डेवलप करने की ज़रूरत है, आवश्यकता है Laldramn को एक डेवलपमेंट की ज़रूरत है यहाँ पे।
आप देखते हैं बीच बीच में तालाब जैसे काफ़ी अच्छा सुंदर, यही, ये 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 दर्शाता है कि सुंदरता। काफ़ी लोगों को लगता है नहीं जी बीच में पानी है, लेकिन ये होना बड़ा ज़रूरी है। इसको साफ़ करने की आवश्यकता है, इसको हम, हमारी टीम इसको यूथ फेस्टिवल के लिए काफ़ी साफ़ भी करेगी। इसके लिए प्रयास हमारी टीम कर रही है और हम कंटिन्यूसली यूथ फेस्टिवल के लिए यहाँ पे हमारी जो टीम मैनेजमेंट है, हमारे जो यूथ हैं, हमारे जो एनजीओ के हैं, बाकी यूथ भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं और हम जो यूथ फेस्टिवल की काफ़ी अच्छी तैयारी यहाँ पे कर रहे हैं। तो यूथ फेस्टिवल यूथ फेस्टिवल जो है, जल्दी चार पाँच छः को होगा और इसमें हमारा एक और मैं यूथ के लिए एक और इसमें ऐड करना चाहता हूँ कि कुछ और एक्टिविटी भी हम करने वाले हैं, लेकिन हम वो दो दिन पहले ही, दो दिन पहले हम आपको बता देंगे। और उसमें पचास लोगों का जो पचास बच्चों के लिए हम अलग से एक दो दिन का कैंप भी ऑर्गेनाइज करने वाले हैं। तो काफ़ी अच्छा इस इस बार काफ़ी अच्छा सिस्टम होने वाला है यहाँ पे। Laldramn को मैं चारों साइड से आपको दिखाने वाला हूँ। आप देख सकते हैं ये हम, ये Laldramn के जो आके आपको मैं ये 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 दिखा रहा हूँ। वहाँ पे हम मंदिर हैं, मंदिर है यहाँ के कुल देवता जी का। और यहाँ पे एक काफ़ी अच्छा भव्य नज़ारा देखने को मिलता है। ये है हमारा Laldramn, चारों साइड से मैंने आपको दिखा दिया। तो काफ़ी अच्छा अनुभव अगर आप लेना चाहते हैं तो आप एक बार ज़रूर Laldramn आइए, एक बार ज़रूर आप यहाँ पे विज़िट करें। और जब तक आप यहाँ पे आएंगे नहीं तब तक आपको यहाँ की खूबसूरती के बारे में पता नहीं चलेगा। तो कृपा करके आप आएँ और हमारी इस वीडियो को भी शेयर और कमेंट ज़रूर किया करें, लाइक ज़रूर किया करें और उन लोगों तक ये हमारी जो वीडियो है पहुँचाए जिन लोगों को Laldramn के बारे में कोई भी खबर नहीं है। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, राम राम।